सार दोस्ता आपका स्वाब एक है मेरे चैनल पर और मच्छर खा रहे हैं मेरे को यह देखिए मेरे पपीते का पेड़ है जो यह हमने रिपेर कराई थी तो यह पेड़ मुहासम इस्तरियों ने हटा दिया था पर मैंने सोचा कि यह देखो हट तो गया यह क्यों ना मैं इसको नगालू तो मैंने इसको नगली की सपोर्ट देके दुबारा से इलाइची के साथ खड़ा किया है और इसके अंदर और उग रहा है और यह फूरूपिंग कर रहा था बहुत अच्छी यह देखे नीचे इसके फूरूट अब जढ़ जढ़ के गिरने लगे हैं कारण मुझ मुझे अभी तोड़ना चाहिए या नहीं यह मुझे नहीं पता है क्योंकि पपिता मैं लगाया तो है पर मैंने कभी इस तरह से पीला तोड़ा नहीं है तो आज हम इसकी हार्वेस्ट करेंगे और मुझे बताना कि आप में से कौन-कौन लोग पपिते की सब्जी बनाते है तो करते हैं इसकी हार्वेस्टिंग वैसे सुनिता भी पका नहीं है हार्वेस्ट करने हम आ चुके हैं पर यह पका नहीं है इसको रहने देते हैं तो दोस्तों हम फिर एक काम करते हैं क्योंना फिर हम बैंगन की हार्वेस्टिंग कर लेते यह तो अभी नहीं पके हैं यह द जुबुगन बैलत देखे कितने बड़ी ओवी साइज में, पांच-छे पेड़े हैं पपीते के मेरी क्याली, जो ग्रीन बेल्ट है, और आप बैलन देखे, धरते वाला तैयार है, यह देखिए, साइज देखे आप इसका, और इसको हम, मुझे लग रहा, जो कोई भी चीज तूटने के लिए, तैयार नहीं है, और एक देखिए, यह लग रहा, तो इसको तो मैं भी नहीं तोड़ेंगे, यह भरते वाले हैं, उनको मैं तैयार होने देखती है, एक और है, इसको भी देखो, हम नहीं तोड़ेंगे, पर यह तो लेने तो हम पपिते आये थे, और लेके हम, फिर हम लेने, हमने सोचा कि हम एक ले लेते हैं, भरते के लिए, मुझे पसीना आरा, और फिर हमारे को दो मिल गए, तो दोस्तों, वीडियो को लाइक, शेर, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, आज के हमारी यह हार्वेस्ट ह आपको स्टार्टिंग में वीडियो में पपिता दीखेगा, लेकिन लास्ट वे आम वेगन लेके जा रहे हैं, धन्यवाद दोस्तों